जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी हर हर महादेव अवश्य लिखिए। भोलेनाथ माता पार्वती की कृपा से आपकी सभी तरह की मनोकामनाएं अवश्य पूरी होंगी। दोस्तों, सावन का बहुत बड़ा रविवार आया है क्योंकि इस दिन पे है सावन शिवरात्रि का त्यौहार। इस दिन भोलेनाथ अपने भक्तों की झोली वरदान से भर देते हैं। जैसी भी आपकी इच्छा होती है, हर मनोकामना अवश्य पूरी होती है। दोस्तों, पूजा पाठ करना इतना आसान है कि बच्चा भी इस पूजा को कर ले, जिससे भोलेनाथ प्रसन्न हो जाएं। और मैं आपके लिए लेके आई हूँ इस मास की शिवरात्रि में एक शब्द बोलते ही आपकी जो इच्छा होंगी वो अवश्य पूरी होगी, ऐसा अचूक उपाय। जी हाँ दोस्तों, 19 जुलाई 2020 की तारीख को सावन कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, रविवार का दिन है। इस दिन दोस्तों परम प्रिय नक्षत्र आर्द्रा नक्षत्र है। इसका अद्भुत प्रभाव होता है। जब भी आप आर्द्रा नक्षत्र में भगवान भोलेनाथ शिव जी का पूजन करते हैं, उनके मंत्रों का जाप करते हैं, कई कोटि आपको उनका फल प्राप्त होता है। इसलिए अगर आपके जीवन में कोई भी तरह का उपद्रव चल रहा है तो इस दिन पे आप ज़रूर इस एक शब्द को बोलिए, जिससे भोलेनाथ माता पार्वती की अद्भुत कृपा आपको प्राप्त होगी। जी हाँ दोस्तों, मासिक शिव चतुर्दशी व्रत भी है इस दिन। जो लोग व्रत पूजा पाठ करके अनुष्ठान करना चाहते हैं उन्हें भी अद्भुत फलों की प्राप्ति होती है, क्योंकि शिवरात्रि के व्रत में पूरा विधि विधान के साथ शिव पूजन करा जाता है, जिसके कारण भोलेनाथ और माता पार्वती प्रसन्न हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम आगे बढ़ाएं इसके पहले आप जल्दी से neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको व्रत त्योहारों संबंधी सभी जानकारियां निःशुल्क प्राप्त होंगी, जिससे पूजा पाठ में आपसे कोई गलती ना हो। और आज का वीडियो यदि आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आप सब कैसे हैं और ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है। चलिए दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाते हैं। शिव पुराण के अनुसार ऐसा बताया जाता है, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का व्रत करने से भगवान शिव अति संतुष्ट होते हैं। इसमें कभी संदेह नहीं करना चाहिए। इसलिए दोस्तों, इस दिन पर भगवान भोलेनाथ का मन से स्मरण करके पूजन करिए। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, आर्द्रा नक्षत्र, आर्द्रा नक्षत्र जैसा कि इसका अर्थ है आर्द्रा यानी नमी, जो कि पूरे सृष्टि के सृजन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि बारिश नहीं होगी, नमी नहीं होगी तो वनस्पति इत्यादि नहीं होंगे। भगवान भोलेनाथ का एक नाम है पशुपतिनाथ। जब भी सृष्टि के सृजन का कोई ऐसा नक्षत्र होता है उस दिन भोलेनाथ की विशेष कृपा होती है। इस दिन पे जो लोग जप, पूजा पाठ इत्यादि करते हैं, भोलेनाथ उसी क्षण उनकी जो भी मनोकामना होती है उसको पूर्ण कर देते हैं और उन पे अद्भुत रूप से अपनी कृपा बना के रखते हैं। दोस्तों, इस दिन आपको पूजन करना क्या है अब मैं आपको बता दूं।
आद्रा नक्षत्र एक दिन पहले ही शुरू हो जाएगा, यानी 18 तारीख की रात में आठ बज के पचास मिनट से आद्रा नक्षत्र लग जाएगा और यह नक्षत्र 19 तारीख की रात में नौ बज के तैंतीस मिनट तक रहने वाला है। यानी सुबह ब्रह्म मुहूर्त के समय या शाम में प्रदोष काल के समय, दोनों ही समय में यदि आप भगवान भोलेनाथ का जाप, पूजन इत्यादि करते हैं, इन समय में आद्रा नक्षत्र रहने वाला है तो आप इस समय पे जाप ज़रूर करिए। अब आपसे पूछेंगे जाप करना क्या है, एक शब्द कौन सा है, तो मैं आपको बता दूं, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे। शिव पुराण के अनुसार भगवान भोलेनाथ की रविवार को की गई पूजा पुनर्जन्म का निवारण कर देती है। रविवार को महालिंग की प्रणव से पूजा करनी चाहिए। प्रणव क्या है दोस्तों, अब हम आपको समझा देते हैं। ये है ओम, जो कि इस पूरी ब्रह्मांड की ध्वनि है और ब्रह्मांड की ध्वनि को जब आप बोलते हैं तो आपका ब्रह्मांड के साथ एक मिलाप हो जाता है, जिसके कारण आपकी लाइफ की जो भी नेगेटिविटी है, जो भी आपकी लाइफ में दुख तकलीफ चल रही है, वो दूर हो जाएगी। परंतु आपको ओम बोलना कैसे है, कितनी बार बोलना है, इस पूरे उपाय को आपको कैसे करना है, अब मैं आपको आगे समझाती हूँ। इस दिन पे जो लोग भी भोलेनाथ का शिवलिंग बना के या शिवलिंग का पूजा अर्चन करना चाहते हैं, उसे अति उत्तम बताया गया है। आपको अपने हाथ के अंगूठे के आकार का शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। इस शिवलिंग का निर्माण करने के लिए यदि आपको किसी नदी किनारे की मिट्टी मिल जाए, बहुत अच्छी बात है। किसी ऐसी जगह जहाँ खेत में गाय चरती हो वहाँ की मिट्टी मिल जाए, बहुत अच्छी बात है। किसी भी ऐसी जगह की अगर मिट्टी नहीं मिलती है तो और कोई भी जगह जो आपके घर के आसपास साफ़ हो, जहाँ पे पेड़ पौधे उगे हुए हों, वहाँ की मिट्टी लाइए। मिट्टी को अच्छे से साफ़ करिए, उसमें से जितने भी कंकड़, दाने इत्यादि हैं सबको हटा दीजिए। उसमें सात प्रकार का अनाज मिलाइए। सात प्रकार का अनाज क्या होता है ये मैं आपको अलग से किसी वीडियो में बता दूंगी, या फिर आप इंटरनेट पे सर्च करके देख लीजिएगा, या फिर आप कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट देखिएगा, मैं वहाँ ज़रूर आपको लिख के बताऊंगी सात प्रकार का अनाज क्या होता है। उसे आप इस मिट्टी में मिला दें और इस मिट्टी में थोड़ा सा दही या मठा डाल दें और इस मिट्टी को आप गूंद लें और शिवलिंग का आकार दे दें। बहुत ज़्यादा आपको कुछ ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, केवल एक सीधा जैसे डंडे जैसा रहता है वैसा आप आकार दे दें, वही आपके लिए पार्थिव शिवलिंग है। अब जिन लोगों के घर में पहले से शिवलिंग है, चाहे वो स्फटिक का शिवलिंग हो, पारद का शिवलिंग हो, पत्थर का शिवलिंग हो, वो चाहे तो उसका भी पूजन कर सकते हैं। परंतु जो शिव पुराण में बताया गया है वहाँ पार्थिव शिवलिंग का पूजन करने का विशेष महत्व होता है।
पूजन करने के लिए एक या दो बूंद दूध का प्रयोग करें, क्योंकि यह मिट्टी का शिवलिंग है, इसलिए यह शिवलिंग बहुत ज़्यादा पानी इत्यादि डालने से खराब हो जाता है। तो आप सिर्फ भगवान का स्मरण करते हुए इस शिवलिंग पे थोड़ा सा गंगा जल अर्पित करें और एक दो बूंद दूध अर्पित करें। उसके बाद सबसे विशेष चीज़ है दोस्तों जो आपको इस शिव चतुर्दशी पे ज़रूर भगवान पे डालनी है, वो है भस्म। भस्म आप अपने घर में बना सकते हैं। गाय के गोबर का उपला ले लें, घर में उसे जला लें, एक अच्छे बारीक कपड़े से इस भस्म को आप छान लें और उसके बाद आप इसे शिव जी पे अर्पित करें। बहुत आसान है ये। और ऐसा नहीं है तो आप मार्केट से ये सभी सामान लाके भगवान भोलेनाथ का यथाविधि जैसा आपसे हो सके वैसा पूजन करिए। दोस्तों, जब आप भगवान का पूजन करें तो दूध, दही, घी, शक्कर, शहद थोड़ा-थोड़ा चढ़ा दें। इसे आप भगवान का अभिषेक मान लें। और यदि आप पार्थिव शिवलिंग से पूजन नहीं कर रहे हैं तो जो दूसरा शिवलिंग है उसे अच्छे से धो के साफ कर लें और एक दो बूंद गंगा जल चढ़ा दें। भगवान भोलेनाथ पे सफ़ेद रंग का चंदन अर्पित करें, सफ़ेद साबुत अक्षत अर्पित करें। आपके पास धतूरा, बेलपत्र, अकौवा, शमी पत्र जो भी है सब चीज़ें चढ़ाएं और साथ में क्या चढ़ाना है, भस्म। कई बार लोग बाग मुझसे पूछते हैं क्या लड़कियां भस्म चढ़ा सकती हैं? बिल्कुल चढ़ा सकती हैं। आप भोलेनाथ शिव जी पे ध्यान लगाएं। सबसे ज़्यादा दोस्तों ध्यान का महत्व होता है पूजा में। यदि आप कर्मकांड करने में इतना ज़्यादा व्यस्त हो जाएंगे कि आप ओम ये नहीं कह रहे हैं तो आपकी पूजा निरर्थक हो जाएगी। इसलिए शिव पूजा जितने देर करें, क्योंकि आद्रा नक्षत्र है, रविवार का दिन है, शिव चतुर्दशी की तिथि है, इतने महायोग योग संयोग में जब आप पूजन कर रहे हैं पूर्ण रूप से भगवान भोलेनाथ को अपनी पूजा समर्पित करते हुए आपको क्या बोलना है, ओम। गले से मत बोलिएगा, ध्यान दीजिएगा। जब भी आप ओम ये बोलते हैं, ये ध्वनि आपके पेट से निकलती है। इस ध्वनि को जितना साफ और निरंतर आप बोलें उतना अच्छा है। इस तरह से पूजा पाठ करिए और वहाँ पे आप आसन लगा के बैठ जाइए, पीले रंग का, सफ़ेद रंग का, जो आसन आपके पास हो, ना हो तो लाल रंग के आसन पे बैठ जाइए और भगवान भोलेनाथ के सामने बैठ के कम से कम दोस्तों 21 बार आप अपने आँखों के बीच में ध्यान लगाते हुए ओम इस मंत्र को बोलिए। ये कम से कम बोल रही हूँ मैं 21 बार। इसके अलावा आप 108 बार, 1008 बार जो लोग इस मंत्र का जाप करते हैं उन्हें भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा अवश्य मिलती है। ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि आप में से बहुत सारे शिव भक्त ऐसे हैं जो अपने जीवन में शिव जी के साथ पूजन अर्चन करके उनकी विशेष कृपा प्राप्त करना चाहते हैं।
पूजन ज़रूर करिए। यदि आप शिवलिंग का निर्माण नहीं भी करते हैं तब भी आप ओम का जाप ज़रूर करिए। अपने घर के पूजा के मंदिर में बैठ जाइए बस, और ओम कहते हुए भगवान के शिवलिंग का ध्यान करिए। शिवलिंग का ध्यान नहीं होता, आप अपने इष्ट किसी भी प्रभु का ध्यान करिए, जिससे भोलेनाथ अत्यंत प्रसन्न होते हैं। इस पूरे ब्रह्मांड की ऊर्जा आपकी तरफ आकर्षित होती है जब आप इस उपाय को करते हैं। इसलिए इस उपाय को करते वक्त दो तीन बातों का विशेष ध्यान रखिए। तामसिक भोजन मत ग्रहण करिए, बहुत ज़्यादा चटक रंग के कपड़े मत पहनिए, किसी के बारे में बुरी सोच मत रखिए, किसी के बारे में निंदा मत करिए, क्योंकि यदि आपकी पूजा में ये सब चीज़ें आके मिश्रित हो गई तो ये जो ब्रह्मांड की ऊर्जा है आपकी ऊर्जा को बढ़ा देगी और वही चीज़ें आपके साथ होंगी। तो जितनी पॉजिटिविटी के साथ आप ये पूजन करेंगे आपकी पॉजिटिविटी उतनी ही मल्टीप्लाई हो जाएगी। बाकी जो लोग शिवरात्रि का रात्रि पूजन करना चाहते हैं उन सबको पता है रात्रि में भगवान भोलेनाथ का चारों प्रहर में पूजन करने से अद्भुत फलों की प्राप्ति होती है। कई तरह की कथाएं आपने सुनी होंगी। आज मैं आपको सावन की एक कथा सुना देती हूँ। सावन में सभी को पता है समुद्र मंथन हुआ और समुद्र से नाना प्रकार के रत्न आभूषण और इस प्रकृति के लिए अति उत्तम फलदायी चीज़ें निकली, जिसमें माँ लक्ष्मी थी, अमृत कलश था, देवता और देवता और दैत्यों ने मिलकर ये समुद्र मंथन करा था। पर दोस्तों इसमें निकला था हलाहल और विष, जिससे कि इस पूरी प्रकृति का विनाश हो सकता था। इस पर भोलेनाथ शिव शंभू ने उस विष को, हलाहल को अपने गले में धारण करा, जिससे कि उन्हें कई तरह की पीड़ा हुई। इस समय पे ही दोस्तों उन्हें हलाहल का के कारण उन्हें बहुत तकलीफ़ हुई, जिसके कारण ये सावन का महीना है जो कि उन्हें ठंडक पहुंचाता है, नमी देता है और उनके रोम रोम को ठंडा करता है। इस पीड़ा को ही दूर करने के लिए ये सब हुआ। तो दोस्तों ये सावन का महीना है जिसमें कि भोलेनाथ, माता पार्वती और शिव शंभू का विशेष आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। आपके जीवन की जितनी भी बुराइयां हैं वो आपसे दूर हो जाती हैं। भगवान आपको अपना आशीर्वाद स्वयं देते हैं और आपके जीवन में आपको जो सफलता चाहिए, जिस भी तरह का मान सम्मान चाहिए, वो सब आपको प्राप्त होता है। तो भोलेनाथ का अर्चन पूजन करते हुए सावन के महीने में इन बातों का ध्यान रखिए, ज़रूर आपके जीवन में कुछ अच्छा कुछ नया होगा। आज का वीडियो यदि आपको पसंद आ गया है तो इसे लाइक कर लीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ शेयर करिए। साथ ही साथ मेरे नए चैनल neeta Vikram फैमिली पे जल्दी से जाके सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपके लिए वहाँ नए वीडियोस मिलेंगे जो आपको घर गृहस्थी से संबंधित और जानकारियाँ देंगे। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों। अपना ख्याल रखिए, अपने घर परिवार के साथ सदैव खुश रहिए। जय माता रानी दोस्तों।